आराध्य देव के श्री चरणों में सत सत नमन। मैं अभिनंदन गादिया सूरत से JAIN Hindiaudiobooks में आपका स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको चैनल के नोटिफिकेशन और अपडेट्स रेगुलर मिलते रहें। कल के अध्याय में हमने सुना था भगवान ऋषभनाथ आदिनाथ क्यों कहलाए, भगवान अरिष्टनेमी के बारे में, भगवान पार्श्वनाथ के बारे में, भगवान महावीर के बारे में, भगवान महावीर द्वारा किस तरह चतुर्विध धर्मसंघ की स्थापना हुई, श्वेतांबर और दिगंबर की स्थापना कब हुई, लोकागत संप्रदाय के बारे में हमने जाना था, स्थानकवासी, तेरापंथी और दिगंबर तेरापंथी संप्रदाय के बारे में। अब आगे तेरापंथ का इतिहास, शासन गौरव मुनि बुद्धमल जी, प्रकाशक जैन श्वेतांबर तेरापंथी महासभा। उद्भवकालीन स्थितियां, राजनीतिक स्थिति। तेरापंथ का उद्भव कोई आकस्मिक घटना नहीं थी, वह तो उस युग की परिस्थितियों की एक अनिवार्य मांग थी। एक अवधि से युग के गर्भ में धार्मिक क्रांति का जो बीज परिपाक पा रहा था, उसी का स्फोट विक्रम संवत 1817 आषाढ़ पूर्णिमा ईस्वी सन 1760 को तेरापंथ के रूप में जनता के सामने आया। सारा भारतवर्ष उस युग में राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक परिस्थितियों की विकट उलझनों में से गुजर रहा था। वह समय मुगल साम्राज्य के पतन और अंग्रेजों के शासन के प्रारंभ का था। औरंगजेब की मृत्यु सन 1707 के 20-22 वर्ष पश्चात ही मुगल साम्राज्य छिन्न भिन्न हो गया। अराजकता के उस अवसर पर अंग्रेजों ने पूरा पूरा लाभ उठाया। वे यहाँ की राजनीति में हस्तक्षेप करने लगे। उत्तर तथा दक्षिण के अनेक राजाओं तथा नवाबों के पारस्परिक संघर्षों में वे किसी एक पक्ष को सहयोग देकर अपना प्रभाव तथा व्यापार बढ़ाते रहे। कालांतर में वे यहाँ राज्य भी स्थापित करने लगे। अपने षड्यंत्रों के द्वारा राजाओं तथा नवाबों को गद्दी से उतारना तथा बिठाना तो उनके लिए खेल मात्र ही हो गया। भारत में उनके राज्य की नींव पहले पहल तब जमी जब उन्होंने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मंत्री को रिश्वत देकर फोड़ लिया और उसी के आधार पर सन सत्रह सौ सत्तावन में पलासी का युद्ध जीता। उस युद्ध से बंगाल का शासन तो बदला ही, परंतु उसका दूरगामी प्रभाव सारे भारत पर भी हुआ। इस विजय के पश्चात अंग्रेजों ने बहुत शीघ्र ही अपने व्यापारिक परिद्वंदी डचों को सन सत्रह सौ उनसाठ में और फ्रांसीसियों को सन 1760 में इतनी करारी हार दी कि फिर उन लोगों का व्यापार भारत में जम ही नहीं पाया।
सन 1761 में एक और अफगानों के साथ पानीपत की लड़ाई में मराठे हार गए और उनका शौर्य राहुग्रस्त हो गया। दूसरी ओर सन सत्रह में बक्सर की लड़ाई में सम्राट शाह आलम अंग्रेज़ों के बंदी हो गए और फिर उनके संरक्षण में रहने लगे। इस प्रकार उस समय भारत के राजनीतिक वातावरण में अंग्रेज़ों के उदय और भारतीय राजाओं तथा नवाबों की प्रतिभा व शक्ति के हास की से बड़ी उथल पुथल मची हुई थी। राजस्थान की दशा तो उस समय और भी अधिक चिंतनीय हो रही थी। वह अनेक राजनीतिक इकाइयों में विभक्त तो था ही, परंतु उनमें भी कोई प्रभावशाली राजा नहीं रह गया था। रण बांकुरे राजपूत वीरों की तलवारों का पानी उतर चुका था। शत्रु दमन के समय काम आने वाला शौर्य पारस्परिक वैमनस्य की अग्नि में भस्म हुआ जा रहा था। एक दूसरे को गिराने की भावना से उत्पन्न परिस्थिति ने सारे राजस्थान को निष्प्रभ बना डाला था। ऐसे अवसर से लाभ उठाने में निष्णांत अंग्रेज़ों ने राजस्थान पर भी अपने दांत लगा रखे थे। तेरापंथ की जन्मस्थली है मेवाड़। वहाँ की तत्कालीन राजनीतिक स्थिति तो राजस्थान के अन्य राज्यों से भी गई बीती थी। वहाँ के महाराणाओं की तेजस्विता का सूर्य अस्ताचलगामी हो चुका था। सांगा और प्रताप के वंशज बीते युग की मधुर घटनावलियों की स्मृति मात्र करने योग्य शेष रह गए थे। न उनका कोई प्रभाव था और न व्यक्तित्व। सामंतों का आतंक जनता पर तो छाया हुआ था ही, पर राणा परिवार भी उससे बच नहीं पाया था। सोलह तथा बत्तीस की श्रेणी में गिने जाने वाले सरदारों के जिन पूर्वजों ने राणा परिवार की रक्षा की थी और मेवाड़ का मुख उज्जवल किया था, उन्हीं के वंशजों में परस्पर प्रबल वैमनस्य चल रहा था। महाराणाओं को कभी शक्तावतों की ओर झुकना पड़ता था तो कभी चुंडावतों की ओर। शक्ति संतुलन के लिए सरदारों द्वारा किए जाने वाले षड्यंत्रों में आए दिन महाराणाओं की हत्या होती रहती थी। अराजकता की सी उस स्थिति से पड़ोसी राज्यों को लाभ उठाने का खूब अवसर मिल गया। कभी मराठा, कभी सिंधिया तथा कभी होलकर की सेनाएँ राज्य में घुस आती और वहाँ की अस्त व्यवस्था को और अधिक बढ़ा देती। उनको प्रसन्न रखने तथा उनकी मांगे पूरी करने में राज्य का खजाना खाली हो चुका था। आक्रांत सैनिकों के हाथों मेवाड़ी प्रजा आए दिन लूटती रहती थी। कोई संरक्षण देने वाला नहीं था। महाराणा अपने सरदारों को भी वश में नहीं कर पा रहे थे। अतः बाहरी आक्रमणों को दबा देना उनके वश की बात हो ही कैसे सकती थी। जनता अपने भाग्य के भरोसे ही जी रही थी। तेरापंथ की स्थापना के समय मेवाड़ में महाराणा राज सिंह द्वितीय राज्य कर रहे थे। वातावरण बड़ा विक्षुब्ध था। कुछ समय पूर्व ही मराठों ने आक्रमण किया था और वे बहुत सा धन ले गए थे।
उनके कुछ समय पश्चात मल्हारराव होलकर का आक्रमण हुआ। महापुरुषों की सेना का उपद्रव भी अग्र रूप में चालू था। इस प्रकार वहाँ की राजनीतिक स्थिति अत्यंत अस्थिर और भयावह थी। सामाजिक स्थिति। विक्रम की 19वीं सदी के प्रारंभ काल का समाज प्राय अज्ञान और रूढ़ियों में जकड़ा हुआ था। परंपराओं के प्रकाश में जहाँ अपने गंतव्य मार्ग पर आगे बढ़ा जा सकता है, वहाँ उन्हीं परंपराओं को लोगों ने अपने पैरों की बेड़िया बना लिया था। नवीनता के जीवित बालक से भी कहीं अधिक प्रिय और आकर्षक उन्हें पुरातनता का शव लगा करता था। पुरातनता की तरह नवीनता में भी कुछ आदय तथा नवीनता की तरह पुरातनता में भी कुछ है हो सकता है। यह तथ्य बहुत कठिनता से ही स्वीकार्य हो पाता था। उस युग में समाज का नियंत्रण राज्य से कहीं अधिक पंचों के हाथ में था। उनका दबदबा प्राय सभी व्यक्तियों पर आतंक की तरह छाया रहता था। वे लोग छोटी छोटी बातों पर अनेक परिवार को समाज से बहिष्कृत कर दिया करते थे। उनका कार्य मानो इतने में ही सीमित रह गया था कि वे अपने ही समाज के कुछ व्यक्तियों को अपमानित, पीड़ित व बहिष्कृत करते रहे, ताकि अविष्ट व्यक्ति उनकी इच्छा के विपरीत चलने का साहस न कर पाए। जाति बहिष्कृत व्यक्ति या तो अत्यंत दयनीय जीवन जीने को बाध्य हो जाते थे या फिर अपने गुट को प्रबल बनाकर अपनी एक अलग इकाई बना लिया करते थे। इस क्रम से जातियों और उपजातियों की उत्पत्ति को प्रश्रय मिलता ही था। साथ ही पारस्परिक घृणा तथा सामाजिक भेदभाव की घातक वृत्ति भी प्रबलता पाती रहती थी। संचार साधनों की प्राय सर्वत्र ही कमी थी। पहाड़ी भूमि होने के कारण मेवाड़ में वह और भी अधिक मात्रा में थी। अपने राज्य की सीमाओं को लांघ कर बाहर जाने वाले व्यक्तियों की संख्या में अधिकांश भाग सीमांत निवासियों का ही हुआ करता था। वाणिज्य की स्थिति उन्नत नहीं थी। अधिकांश वणिक जन आसपास के गाँवों में फेरी देकर या कहीं छोटी मोटी दुकान चलाकर ही अपने परिवार का भरण पोषण करने को बाध्य थे। पर्वतों के कारण कृषि योग्य भूमि की बहुलता नहीं थी। यत्र तत्र बिखरे हुए छोटे छोटे खेतों की भूमि ही धान्य उत्पत्ति का साधन थी। विद्यार्जन की प्रवृत्ति प्राय नहीं के समान ही थी। समाज का एक अंग नारी समाज तो अज्ञान के अंधकार में आकंठ ही डूबा हुआ था। उसके लिए विद्यार्जन की कोई आवश्यकता ही नहीं समझी जाती थी। एक घर में दो कलमें नहीं चल सकती। ऐसी कहावतें स्त्री शिक्षा विषयक तत्कालीन जनमानस की भावना को स्पष्ट कर देती हैं।
पुरुष समाज में भी अध्ययन की अच्छी स्थिति नहीं थी। वणिक जनों के अतिरिक्त अक्षर ज्ञान प्राप्त करने वाले व्यक्ति कम ही हुआ करते थे। वणिक जाति का संबंध व्यापार से प्राय कम या अधिक रहा ही है। अतः उसमें अक्षर ज्ञान कर लेने तथा कुछ पहाड़े आदि याद कर लेने की प्रवृत्ति थी। साधारण व्यापार चला लेने तथा बही खाता लिख लेने से अधिक ज्ञान प्राप्त करने वाला व्यक्ति तो कोई अपवाद स्वरूप ही मिलता था। ब्राह्मण आदि जिन जातियों में विद्याध्ययन की परंपरा रही थी, उनमें भी विद्याध्ययन से कहीं अधिक विद्याभिमान व्याप्त हो गया था। राज्य अथवा समाज की ओर से ज्ञान वृत्ति की कोई समुचित व्यवस्था नहीं थी। संत समागम की प्रवृत्ति उस समय प्राय सभी व्यक्तियों में थी। संत वाणी को कंठस्थ कर उससे तत्व ज्ञान की पिपासा शांत करने की पद्धति भी चालू थी। एक के पास से दूसरा व्यक्ति तत्व ज्ञान कंठस्थ करता और वह क्रम आगे से आगे चलता रहता। कुछ व्यक्ति उस ज्ञान को लिख भी लेते थे। उससे दूसरे व्यक्तियों को कंठस्थ करने में सुविधा हो जाती थी। तत्व ज्ञान को कंठस्थ करने की यह पद्धति स्त्री समाज में भी थी। अक्सर ज्ञान न होने पर भी वे संत वाणी के सैकड़ों पद कंठस्थ कर लिया करती थी। इस प्रकार से ज्ञानार्जन करने वाले पुरुषों या स्त्रियों की संख्या स्वल्प ही हुआ करती थी। जनता का अधिक भाग तो अज्ञान में रहने को ही बाध्य था। धार्मिक स्थिति। उस समय के व्यक्ति प्राय धर्मानुरागी थे। धर्म के प्रति उनकी अभिरुचि रहा करती थी। किंतु धार्मिक नेताओं ने धर्म के शुद्ध स्वरूप को इस प्रकार आच्छादित कर दिया था कि परख पाना असंभव हो गया था। साथ ही तत्कालीन साधु वर्ग के शिथिलाचार ने भी धर्मानुरागी व्यक्तियों के हृदयों को आलोड़ित कर रखा था। उनकी चर्या साधना पथ से विमुख दिशा में चलने लगी थी। आचारहीन साधुओं ने समाज में ऐसी धांधली मचा रखी थी कि उससे सारे समाज में एक प्रकार की मूक उथल पुथल उभर कर मुखर होने को तड़प उठी थी। स्वामी भीखन जी ने उस समय के साधुओं के शिथिलाचार का जो चित्रण किया है, यदि उसका सारांश अति संक्षेप में कहा जाए तो उसके लिए उनका यह एक पद्य ही पर्याप्त है। वैराग घटियों ने भेष वधियो, हाथियारो भार गधा लादियो, थक गया बोझ दियो रालो, एवा भेषचारी पांचमे कालो। वे कहते हैं, विराग घट गया है और वेश बढ़ गया है। संयम की साधना के लिए योग्य व्यक्तियों के स्थान पर अयोग्य व्यक्तियों को दीक्षित किया जा रहा है। लगता है हाथियों का भार गधों पर लादा जा रहा है। गधे उस भार को वहन नहीं कर सकते हैं। वे उसे इधर उधर बिखेर कर खराब कर देते हैं।
इसी प्रकार अयोग्य व्यक्ति भी संयम की साधना नहीं कर सकते। वे उसे खंडित करते हैं और धर्म की अवज्ञा करवाते हैं। इस पंचम काल में ऐसे वेशधारी साधु ही रह गए हैं। साधु समाज की यह विपन्नावस्था इतनी व्यापक थी कि उसमें कहीं सुधार का भी अवकाश नहीं रह गया था। गुरु से लेकर शिष्य तक सभी शिथिलाचारी हो गए थे। कौन किसे कहे और कौन किसकी सुने। स्वामी जी ने प्रारंभ में सुधार करने का प्रयास किया, परंतु उसमें उन्हें अनेक कटु अनुभव हुए। उन्हें लगा कि आपाद मस्तक व्याप्त यह रोग अब साधारण उपचारों से मिटने वाला नहीं है। फटे वस्त्र को थेगड़ी लगाकर ठीक किया जा सकता है, परंतु जब आकाश ही फट जाए तब उसमें कौन सी थेगड़ी लगाई जाए। वस्तुतः उस समय के साधु वर्ग में आचार शैथिल्य की जो दरारें पड़ चुकी थी, वे बहुत गंभीर और दुष्पूर्ण थी। स्वामी जी ने उस समय उन लोगों में जो खामियाँ देखी, उनका उन्होंने बाद में अपने ग्रंथों में विशद विवेचन किया। आचार की चौपाई में उन दोषों के विषय में आगमिक आधार पर उन्होंने बहुत प्रभावक ढंग से प्रकाश डाला है। उनकी समीक्षाओं के अनुसार उस समय के साधु समाज में आचार शैथिल्य के मुख्य रूप में ये बातें थी। अपने निमित्त बनाए गए मकानों में रहते, पुस्तक पात्र और उपाश्रय आदि मोल लिवाते, लोलुपतावश सरस आहार की खोज में भटकते रहते, मनोनुकूल पदार्थ देने वाले की प्रशंसा और अन्य की निंदा करते थे, जीवनवार में गोचरी जाते थे। गृहस्थ को ऐसी प्रतिज्ञा दिलाते हैं कि यदि तू दीक्षा ले तो मेरे पास ही लेना, अन्य किसी के पास नहीं। शिष्य संख्या बढ़ाने को इतने आतुर रहते हैं कि लड़कों को उड़ा लेते और अन्य किसी ग्राम में जाकर उन्हें दीक्षित कर लेते। अच्छे भोजन तथा अच्छे वस्त्र का लालच दिखलाकर नासमझ व्यक्तियों को दीक्षा के लिए तैयार करते रहते। श्रावकों से रुपया दिलवाकर शिष्य खरीदते। तत्वज्ञान कराए बिना ही अज्ञानी व्यक्तियों को दीक्षित कर लेते। शिष्य शिष्याओं के लिए परस्पर झगड़ते और एक दूसरे के शिष्य को फोड़कर अपना बना लेते। दूसरों की निंदा करने में रत रहते। गृहस्थ के साथ समाचार भेजते हैं तथा कागज़ लिखने की प्रेरणा देते हैं। मर्यादा से अधिक वस्त्र रखते हैं। गृहस्थ के घर उपधि छोड़ जाते हैं। महीनों तक कोई उनका प्रतिलेखन नहीं करता। अपने पारिवारिक जनों की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए धन की व्यवस्था करवाते हैं। दोषी व्यक्तियों के दोष दबा दिए जाते हैं। उन्हें भय रहता है कि कहीं वह सबकी पोल न खोल दे। समिति, गुप्ती और महाव्रतों में सावधानी का पूर्णतः अभाव है। आचारवान साधुओं के पास जाने वाले व्यक्तियों को नाना दबाव डालकर रोकते हैं, न मानने पर उनके कुटुंब में कलह का बीज बो देते हैं।
आज के साधु बिना अंकुश के हाथी और बिना लगाम के घोड़े की तरह हो रहे हैं। स्वामी जी ने तत्कालीन साधु समाज में उपयुक्त जिन दोषों का उल्लेख किया है, उनमें कुछ ऐसे हैं जो उस समय प्रचुरता से व्याप्त थे तथा कुछ ऐसे हैं जो यत्र तत्र मिलते थे। विभिन्न व्यक्तियों के आचार शैथिल्य में अन्य अनेक कारण हो सकते हैं, परंतु एक कारण प्राय सभी के मूल में समान था। वे लोग बहुधा कहा करते थे कि यह दुष्पम काल है, इसमें इतने कठोर नियमों का पालन अशक्य है। इस हीन धारणा ने शिथिलाचार का जो बीज बोया, वही क्रमशः फलित होकर उस समय की धार्मिक स्थिति को प्रभावित करने लगा। राजनीतिक और सामाजिक स्थितियों से पीड़ित जनमानस ने जब धार्मिकता में भी इतनी गड़बड़ अनुभव की, तब स्वभावतः ही पहले वह अश्रद्धा की ओर बढ़ा तथा बाद में धर्म विरोधी बनने लगा। तेरापंथ का उद्भव उस स्थिति में नितांत आवश्यक और समयानुरूप था। स्वामी जी ने जनता के श्रद्धा पक्ष को सबल बनाया, धर्म के शुद्ध स्वरूप पर आच्छन्न आवरणों को दूर किया और पंचम काल के नाम पर शैथिल्य को प्रश्रय देने वाले साधु वर्ग से कहा कि यदि तुम साधुत्व के कठोर नियम नहीं पाल सकते तो अपनी उस दुर्बलता को पंचम काल के सिर मत मढ़ो। साधुता का ढोंग रचने से तो यह कहीं अधिक अच्छा है कि श्रावक व्रत धारण किए जाएँ। स्वामी जी के उस क्रांतिकारी और सबल आह्वान की फल परिणति ही है तेरा पंथ। ग्रह स्थिति। तेरापंथ के उद्भव में उस समय की विषम धार्मिक स्थितियाँ जहाँ प्रत्यक्ष कारण बनी थी, वह आकाशीय स्थितियाँ भी उसमें अदृश्य रूप में सहयोगिनी थी। यह कोई मनोजन्य कल्पना नहीं, अपितु जैन ग्रंथों के पुष्ट आधार से प्रमाणित एक तथ्य है। तेरापंथ की उत्पत्ति से शताब्दियों पूर्व निर्मित जैन ग्रंथों में की गई भविष्यवाणियाँ यहाँ प्रमाण स्वरूप उद्भुत की जा रही हैं। कल्पसूत्र में कहा गया है, जिस रात्रि में भगवान महावीर ने निर्वाण प्राप्त किया, उसी रात्रि में क्रूर स्वभाव वाला भस्म राशि नामक महाग्रह दो सहस्त्र वर्षों के लिए उनके जन्म नक्षत्र में संक्रांत हुआ। उसका फल यह होगा कि दो सहस्त्र वर्ष पर्यंत भगवान महावीर के शासन की उन्नति में बाधाएँ उपस्थित होती रहेगी। जब वह ग्रह भगवान के जन्म नक्षत्र से व्यतिक्रांत हो जाएगा, तब फिर से निग्रंथ निग्रंथियों का उदय और पूजा सत्कार होगा। वग्गचूलिया में कहा गया है, भगवान महावीर के निर्वाण के दो सौ इक्यानवे वर्ष पश्चात संप्रति राजा होगा। उसके पश्चात 1699 वर्ष तक दुष्ट जन श्रुत की अवमानना करते रहेंगे। उसके पश्चात वीर निर्माण के 1990 वर्ष व्यतीत हो जाने पर संघ तथा श्रुत की जन्म राशि पर धूमकेतु नामक ग्रह लगेगा।
वह उस राशि पर 333 वर्ष पर्यंत रहेगा। उसके उतर जाने पर संघ और श्रुत का उदय होगा। उपयुक्त उदाहरणों से यह स्पष्ट जाना जा सकता है कि वीर निर्माण के पश्चात दो सहस्त्र वर्ष पर्यंत भस्म राशि महाग्रह का दुष्प्रभाव धर्म शासन को प्रभावित करता रहा और जब उसका समय समाप्त होने को आया, तब उसके प्रवसान से दस वर्ष पूर्व ही धूमकेतु नामक ग्रह का दुष्प्रभाव चालू हो गया, जो कि 333 वर्षों तक चलता रहा। दोनों ग्रह, ग्रहों की समन्वित काल गणना करने पर यह निष्कर्ष निकलता है कि वीर निर्माण के पश्चात 2323 वर्ष तक उन ग्रहों का दुष्प्रभाव रहा। वीर निर्माण के 470 वर्ष पश्चात विक्रम संवत का प्रवर्तमान हुआ। अतः उसके अनुसार यह समय विक्रम संवत अठारह का होता है। भस्म राशि महाग्रह जब उतरने को हुआ, उस समय लोकाशाह ने धर्म क्रांति के बीज बोए। उसके उतरते ही वे फलीभूत हुए और विक्रम संवत 1531 में लोकाशाह से प्रतिबोधित 45 व्यक्तियों ने एक साथ दीक्षा ग्रहण की। उन लोगों ने लोकाशाह के मंतव्य को बड़ी तीव्रता के साथ प्रसारित किया। लोकाशाह की हुंडी में वर्णित श्रद्धा और आचार का मनन करने से प्रतीत होता है कि लोकाशाह ने शुद्ध परंपरा की स्थापना की थी। यद्यपि उस समय धूमकेतु ग्रह लग चुका था, परंतु प्रारंभिक काल होने से उसका बल तीव्र नहीं हो पाया। ज्यों ही उसका बल बढ़ा, त्यों ही उस परंपरा में शिथिलता आ गई और लोका के अनुयायी अपने क्रांति मार्ग पर पूर्वतः सुदृढ़ नहीं रह पाए। इसी प्रकार धूमकेतु उतरने को हुआ, तब विक्रम संवत 1817 में तेरापंथ का उद्भव हुआ। परंतु जब तक वह पूर्णतः उस राशि पर से हट नहीं गया, तब तक terapanth किसी प्रकार की प्रगति नहीं कर पाया। क्रांति के प्रारंभ में स्वामी भीखन जी आदि तेरह साधु थे, परंतु थोड़े समय पश्चात ही वे घटकर केवल आठ रह गए। विक्रम संवत अठारह से पूर्व एक बार के लिए भी तेरह की संख्या फिर से सुस्थिर नहीं हो पाई। धूमकेतु की अवधि वीर निर्वाण संवत 2323 अर्थात विक्रम संवत अठारह में समाप्त हुई। उसी वर्ष मुनि हेमराज जी ने स्वामी जी के पास दीक्षा ग्रहण की और वे तेरहवें साधु हुए। उसके पश्चात उस संख्या में कभी हास नहीं हुआ। terapanth के लिए क्रमशः चतुर्मुखी प्रगति का समय वस्तुत्व वहीं से प्रारंभ हुआ समझना चाहिए।
इस आधार पर कहा जा सकता है कि उपयुक्त ग्रहों की स्थिति के साथ श्रमण संघ के हानि विकास की जो भविष्यवाणियाँ प्राचीन ग्रंथों में की गई थी, वे यथार्थ प्रमाणित हुई। भविष्य के लिए तेरापंथ के रूप में होने वाली इस धर्म क्रांति के मूल में आचार शिथिलता से लेकर ग्रह प्रभाव तक के अनेक दृश्य तथा अदृश्य कारणों का सामवायिक प्रभाव कहा जा सकता है। परंतु उसकी सफलता तभी संभव हुई जबकि सत्यनिष्ठ और धर्म प्राण आचार्य भीखन जी जैसे महत्तम व्यक्ति का उसे नेतृत्व प्राप्त हुआ। कांत दृष्टा आचार्य भीखन जी विघटन और संगठन की सीमाओं में मर्मज्ञ थे। वे जानते थे कि क्रांति की सफलता विघटन में नहीं, किंतु विघटन के पश्चात किए जाने वाले संगठन में होती है। विद्यमान संगठन की निर्दोषता ही क्रांति की निर्दोषता सिद्ध करती है। श्रमण संघ को अपनी पूर्वकालीन दुर्बलताओं और उनके प्रतिफलों का इतिहास फिर कभी दोहराना न पड़े, इसलिए उन्होंने एक सबल, निर्दोष और क्रियाशील संगठन की नींव रखी। तेरापंथ नाम उन्हीं विशेषताओं की सम्मिलित क्षमता का प्रतीक है। स्वामी जी की संगठन क्षमता की सुदृढ़ नींव पर तेरापंथ का भवन निर्मित हुआ। भवन की विशुद्धता के लिए जिस प्रकार बारी जालियों से लेकर नालियों तक की सुनियोजित व्यवस्था आवश्यक होती है, उसी प्रकार संगठन की विशुद्धि के लिए भी गुण स्वीकार और दोष परिहार की संयोजना आवश्यक होती है। स्वामी जी ने उसके लिए मर्यादाओं का निर्माण किया। उन मर्यादाओं द्वारा संगठन के सदस्यों के कर्तव्य, अकर्तव्य की सीमाएँ निर्धारित की गई। हितकर स्थितियों का संरक्षण और विकास तथा अहितकर स्थितियों के परिष्कार और निरसन की व्यवस्था भी की गई। मर्यादाओं का उल्लंघन न होने पाए, इसलिए प्रत्येक सदस्य के मन में मर्यादा के प्रति बहुमान जागरिका की गई। मर्यादाएँ रूढ़ी बनकर कालांतर में कहीं वातावरण में घुटन पैदा न करे, इसलिए वैधानिक स्तर पर विचार प्रेरित उत्क्रांति का द्वार खुला रखा गया। अनियोजित परिवर्तन जितना हानिकर होता है, सुनियोजित परिवर्तन उतना ही लाभकर होता है। तेरापंथ उसका उदाहरण बनकर क्रमशः उन्नति के पथ पर अग्रसर हुआ। किसी भी नए संगठन के साफल्य और स्थायित्व के विषय में जनमानस का संशयालु होना स्वाभाविक ही होता है। तेरापंथ के विषय में भी अनेक संशय उत्पन्न हुए। प्रारंभ में तो लोगों को यह विश्वास ही नहीं हो पाया कि यह संगठन कभी आगे बढ़ भी पाएगा। उस समय के इसके सम्मुख बाधाओं पर बाधाएँ और चुनौतियों पर चुनौतियाँ आती रहती थी।
सब परिस्थितियों का सामना करते हुए यह आगे बढ़ा, फला फूला और जनमानस में स्थान प्राप्त करने में पूर्ण रूप से सफल हुआ। इसके संस्थापक स्वामी भीखन जी ने स्वयं अपने जीवन में ही वैसी सफलता प्राप्त की, जिसकी पहले कभी उन्होंने कल्पना तक नहीं की थी। इतना होने पर भी एक संदेह बराबर लोगों के मन में उभरता रहा कि पहले भी शैथिल्य के विरुद्ध अनेक उत्क्रांतियाँ हो चुकी हैं। यदि वे स्थायी नहीं बन सकी तो यह फिर स्थायी कैसे बन जाएगी? काल परिपाक से यह संस्था भी क्या शिथिलता के उसी मार्ग पर अग्रसर नहीं हो जाएगी, जिस पर उसकी पूर्ववर्ती सभी संस्थाएँ अग्रसर हो चुकी हैं? एक व्यक्ति ने एक बार यह प्रश्न कुछ प्रकारांतर से स्वयं भीखन जी के सामने ही रख लिया। उसने भीखन जी से पूछा, आपको अपना यह उत्क्रांति मार्ग कितने वर्षों तक चलता लगता है? स्वामी जी ने उत्तर देते हुए कहा, इस मार्ग का अनुगमन करने वाले साधु जब तक श्रद्धा और आचार में सुदृढ़ रहेंगे, वस्त्र, पात्र आदि उपकरणों की मर्यादा का उल्लंघन नहीं करेंगे और स्थानक खड़े करने के फेर में नहीं पड़ेंगे, तब तक ये मार्ग अच्छी तरह से चलता रहेगा। स्वामी भीकन जी के उपयुक्त उत्तर को भविष्य के लिए तेरापंथ को दिया गया एक मार्गदर्शन कहा जा सकता है। तेरापंथ जब तक इस मार्ग पर आरूढ़ रहेगा, तब तक उसकी प्रगति में कोई बाधा नहीं आ सकती। उत्क्रांति करने वाली पूर्ववर्ती संस्थाओं में जो शिथिलता आई, उनका कारण और निवारण स्वामी भीखन जी अच्छी तरह से जानते थे। उन्होंने इस विषय में लिखा है, अपने निमित्त स्थान बनवाने वाले वस्त्र पात्र आदि की मर्यादा का भी लोप कर देते हैं। वे फिर उग्र विहार छोड़कर किसी सुविधापूर्ण स्थान में पड़े रहना पसंद करने लगते हैं। इस प्रकार वे शिथिल हो जाते हैं। इसके विपरीत जो साधु मर्यादाओं को बहुमान देकर चलते हैं, वे शिथिल नहीं होते। शिथिलता के इन मुख्य कारणों का मूलाच्छोद स्वामी जी ने terapanth की आधारशिला रखने के समय से ही कर दिया। इसके अतिरिक्त उन्होंने संघ के प्रत्येक सदस्य में मर्यादाओं के प्रति इतना बहुमान जागृत किया कि श्रमण संघ के किसी भी उत्क्रांति इतिहास में इतने सुदृढ़ संगठन की स्थापना का कोई दूसरा उदाहरण नहीं मिलता है। वर्तमान में आद्य आचार्य श्री भीकन जी से लेकर वर्तमान तक terapanth में निम्नोक्त ग्यारह आचार्य हुए हैं। आचार्य भीखन जी, आचार्य श्री भारमल जी, आचार्य श्री रायचंद जी, आचार्य श्री जीतमल जी, जयाचार्य, आचार्य श्री मघराज जी, आचार्य श्री माणकलाल जी, आचार्य श्री डालचंद जी, आचार्य श्री कालूराम जी, आचार्य श्री तुलसी, आचार्य श्री महाप्रज्ञ जी, आचार्य श्री महाश्रमण जी।
प्रत्येक आचार्य ने अपने शासन काल में तेरापंथ को क्रमशः विकसित किया है। वर्तमान में आचार्य श्री महाश्रमण जी भी उसके चौमुखी विकास में लगे हुए हैं। तेरापंथ का इतिहास आधोपांत प्रगति, संघर्ष विजय और मर्यादानुवर्ती का इतिहास रहा है। तेरापंथ को आत्मानुशासन का एक अलभ्य उदाहरण कहा जा सकता है। आचार्य का अनुशासन केवल साक्षी मात्र या मार्गदर्शक मात्र होता है। प्रारंभ से आज तेरापंथ द्विशताब्दी विक्रम संवत 2017 आषाढ़ पूर्णिमा तक इस संघ में दीक्षित होने वाले व्यक्तियों की संख्या एक हजार नौ सौ तिहत्तर है, जिसमें छह सौ सड़सठ साधु तथा तेरह सौ छह साध्वियां हैं। विद्यमान साधु साध्वियों की संख्या छह सौ पचपन है, जिसमें एक सौ छियासठ साधु और चार सौ नवासी साध्वियां हैं। लाखों की संख्या में श्रावक श्राविकाएं हैं। एक आचार, एक विचार और एक आचार्य की अभिनव रत्न त्रयी ने तेरापंथ को जो सथे प्रदान किया है, वह तेरापंथ के लिए ही नहीं अपितु समग्र जैन समाज के लिए गौरवास्पद है। इसी कर्म के आधार पर तेरापंथ में एक के लिए सब और सब के लिए एक का आदर्श कार्य रूप में परिणित हुआ है। तेरापंथ का भूतकाल गौरवशाली और भविष्यकाल नवोन्मेष की कल्पना स्थली रहा है। उसका हर वर्तमान काल अपनी प्रगतिशीलता के आधार पर नवोन्मेष की कल्पनाओं को वास्तविकता का रूप देता रहा है, आगे बढ़ता रहा है।
कल के अध्याय में हम सुनेंगे।
स्वामी जी के गृहस्थ जीवन के बारे में, उनकी जन्मभूमि, उनकी वंशावली के बारे में, उनके जन्म और अध्ययन के बारे में, उनकी सूझबूझ और दंभ विरोध के किस्से, कुप्रथाओं के प्रति उनका विरोध, पत्नी वियोग, दीक्षा की अनुमति और माता की व्यवस्था के बारे में।
ओम अरहम।